आज के इस टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन इन केमिकल काइनेटिफ ठीक है तो इसमें क्या करने करेंगे कि एक्वेशन जो हम लोगों ने सीखी है प्रिविएस वीडियो में जीरो और फर्स्ट और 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 सेकिंड और के लिए उनको ही थ जो हैं हम टॉ और उफ ट्रेउस जो है बहुत हैंगो कोशन दे भी सकता है कि आपको ग्राफ कलॉट बहुत वाइस बाइस ऐप fotograf फिंसे दे झालवा ओ और बोलेगा चार option देखें कि इन में से ऐसा कौन सा graph है जिसको बनाने से आपको straight line मिलेगी या इसी तरीके से कोई भी आपको condition देगा और आपको exam में वो question solve करना है तो हम आज क्या सीखने वाले हैं कि हमें यदि graph बनाना नहीं भी आता है तो उस graph को कैसे बनाएंगे equations हमें याद होंगी क्योंकि हम अभी last videos में देखकर आएं 0 order, 1st order, 2nd order की reactions बस उन्हीं को किस तरीके से हम use करें कि हम graph कर लें तो graph को बना लें तो आज हम क्या करेंगे सबसे पहले उसका basic सीखेंगे फिर कुछ examples लेंगे ठीक है तो शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले आता है अपने पास graph क्या y is equal to mx plus c यदि आपको इस तरीके की कोई भी equations देखे तो यह जो graph होता है ना यह line का curve होता है ठीक है आपको आता नहीं आपको पता ही नहीं यह line का curve है तो आपको क्या करना है आपको इस x की value को put करते जाना है x is equal to zero one two ठीक है ऐसे और यहां से x की value को put करने से आपके पास क्या मिल जाएगी y की value मिल जाएगी कि X वरावर 0 पर Y की value कितनी है Y वरावर 0 X वरावर 1 पर Y की value कितनी है और फिर आप जब curve वन आओगे X और Y के बीच में तो क्या आप X की value X की जो value आपने put करी है 0, 1, 2 और वहां से Y की जो value आई है उनको आप put नहीं कर सकते और उनको जब put करोगे और फिर जो भी आपके पास point आएंगे उनको मिला दोगे तो वो ही आपके पास क्या बन जाएगा graph बन जाएगा अब इसमें हमें कुछ चीज देखनी है क्या कि ये M क्या होता है इस M को बोलते हैं अपन slow ठीक है और C होता है intercept तो ये पूरी एक्विशन आपकी क्या होती है एक लाइन की एक्विशन होती है जो किसे solve करके देखते है X बराबर 0 पर ऐसे मैंने कोई भी equation मान ली X बराबर 0 पर मेरे पास Y की value आ रही है 1 X बराबर 1 पर Y की value आ रही है 2 इस तरीके से आ रही है वहाँ पर आपको सारा की सारा unknown नहीं देगा आपको कुछ ना कुछ चीजां वो देगा या फर कुछ ना कुछ ऐसे hint होगी कि X की बरने से Y की value इंक्रीज हो रही है या decrease हो रही है यहाँ पर मैंने क्या माना है X की value इंक्रीज होने से Y की value भी क्या हो रही है के पास y की कुछ ना कुछ वैल्यू है तो आज जब इसका करो बनाओगे यहां पर लिया x-axis यह यहां पर लिया y-axis तो यह आपका होगे 0.0 ठीक है यहां से यह वन टू टू त्री x-axis पर लिये हैं ऐसे चलता जाएगा से यह एकस पर चलता जाएगा ठीक है तो हमने बोला कि x की value 0 लेने पर भी y की value 0 नहीं है कितनी है c के बराबर है माना कि आपके पास जो c दिया हुआ है वो 3 है तो इसका मतलब आपका करो यहां से शुरू होने वाला है इसके बद आपने put की x की value 1 x की value put 1 करने से आपके पास यह equation आएगी इस तरीके से y बराबर m प्लस c इसका मतलब कुछ नो कुछ value increase हुई है आपने m की value को भी fix कर दिया कितना 2 तो अब आपके पास यह कितना हो गया 2 प्लस 3 5 ठीक है इसका मतलब x बराबर 1 पर y की value कितनी है आपके पास 5 है इसी तरीके से आपने x की value 2 put की 2 put करने से अब आपके पास equation आएगी m इंटो 2 प्लस c y is equal to 2m प्लस c ठीक है और m की value आपने 2 मानी थी 2 इंटो 2 प्लस 3 है कितना होगा 7 तो यहाँ 7 कुछ इस तरीके से आप मिलाओगे तो देख क्या बनने है लाइन बनने है तो y बराबर m x प्लस c आपका किसका कर्व हो जाएगा line का कर्व हो जाएगा जहाँ पर m आपका slope है और c क्या है intercept इसको इस graph में शोकरना हो तो यह क्या है आपके पास c की value है तो graph बनाना ना सीख लेना क्योंकि आगे जहाँ माइकलिस equation पढ़ेंगे या फिर जितने भी हम theories पढ़ने वाले हैं वाग्राफ का क्या होगा यूज होगा तो आप graph बनाना सीख होगे नहीं है सीखोगे नहीं कि intercept क्या है स्लोप क्या है graph में ही तो आप आगे के question solve नहीं कर पाओगे तो यह जो है आपका क्या हो गया intercept इस तरीके से आपको show करना ना चाहिए और M क्या है slope है slope एक तरीके से सो सकती है अपन ड़लान बोलते हैं कि इस पहाड़ी की ड़लान इतनी उस ड़लान को यह, वो ड्लान M दिया हुआ है यह यह Positive Slope है यह Negative Slope है तो इसके लिए अपन kard बनाते हैं M और C की वैलिव है फिख्स कर देते हैं कि M की वैलिव अपने पास 2 है C के वैलिव आपके पास 3 है ठीक है तो यहां से आपके पास क्या होगा कि यह अपना kard है ठीक है यह x है यहाँ पर यह y है आपके पास यह 0, 1, 2, 3, 4 इस तरीके से चलता जाएगा यह 0, 1, 2, 3, 4, 5 इस तरीके से आपके चलता जाएगा ठीक है अब आपने सबसे पहले put किया क्या x बराबर 0 पर x बराबर 0 पर आपके पास इस equation के यदि मैं यही simplify करके लिख दूँ तो यह आपके पास होगा 2x प्लस 3 इस तरीके कि आपके पास कोई equation बन क्या रहे है यहाँ पर x बराबर 0 put कीजिए तो y की value आपके पास क्या आएगी 3 आएगी x बराबर 0 पर अब आपकी जो y की value है वो कितनी है 3 है ठीक है दूसरा point निकालते है x बराबर 1 पर y की value निकालिए तो अब आपके पास आएगा यह minus 2 into 1 plus 3 इसका मतलब भी आया 1 ठीक है y की value क्या हो गई अब आपके पास x बराबर 1 पर 1 हो गई ठीक है x बराबर 2 put कीजिए तो आपके पास y की value आएगी minus 2 into 2 plus 3 इसकी value होगी minus 1 अब minus 1 अभी यहां नहीं देख पार हो लेकिन यह करब होता तो पूरा इस तरीके से है यहां minus 1 यह minus 2 यह minus 3 इसका मतलब अब y x की value अब 2 put करोगे तो y की value क्या है minus 1 है आपका graph क्या हो रहा है इस तरीके से नीचे कम होता जा रहा है ठीक है यह जो slope आ रही है इसी को बोलते है अपन क्या negative slope इसका मतलब positive slope का कर आगके पस इस तरीके से आने वाला है बढ़ता हुआ और negative slope का कर मैंप के इस तरीके से आने वाला है करता हुआ ठिक है और वहीं यहां पर यह जो है यह यह आपके पस क्या है C intercept है और आपको किसी भी position पर slope नकाने ना है तो उसके लिए उसके क्या करनी है ठीटा की वैल्यू ठीटा की वैल्यू भी किस तरीके से निकालनी है टैन ठीटा की जैसे निकाल देना आपके पास स्लोप आ जाएगी यह mathematics का काम होता है इतना आपको वो देगा नहीं आपको सीधे सीधे m की वैल्यू देगा और आपको तो सीधे वहां से equation आपको कुछ बतानी होगी order of reaction आपको बताना होगा जी कहिए दो कर्व होगे अब जरूरी तो नहीं है वो आपको question में इंटर सेफ दे तो आप y बराबर mx का कर्व भी आप बना सकते हो तो इसका मतलब क्या होगा इस बार कर्व आपका x बराबर 0 पर बनाएए x बराबर 0 पर इस बार y की value क्या होगी 0 होगी और आपका कर्व यहां से ही शुरू होगा बढ़ता होगा इसका मतलब आपको कोई कर्व आता भी नहीं है तो आपको क्या करना है simple x की value put करते जानी है और उससे y की value क्या आ रही है वो निकान ली है और आपको इस curve में वो show करना है आप वो show कर पा रहे हो तो आप करवों को बहुत इजली बना सकते हो चाहे आपने उसकी revision की है चाहे नहीं की है हमें अपना concept बताए क्या x की value put करो y की value find out करो उसे curve में show करो ठीक है तो यह हुए अपने भी दो curve उसके बाद आगे थोड़े जो different curve है उनको भी सीखते है आपके पस next curve आता है y बराबर mx की power यहाँ पर n की value greater than 1 लाइक आपको y बराबर mx square का करवा जाए y बराबर mx q का करवा जाए तो इनको कैसे बनाना है कि इसको हमें याद करना है बिल्कुल ने करना है हमें क्या करना है बस x की value को put करना है और उसे जो y की value आईगी उसको graph में show करना है तो मैं यहाँ पर आपको एक example लेकर चल लो हूँ y बराबर mx q का आपने पढ़ा होगा ना parabolic curve होता है इसका अगर किसी बच्चे को पता ही नहीं है y बराबर mx q का करव parabolic होता है उसी यही नहीं पता कि parabolic होता कैसा है तो क्या वो paper में करव छोड़के आएगा नहीं आएगा क्यों उसे पता है मुझे सब कुछ जानना ही नहीं है मुझे तो बस x की value पुट करनी है और y की value find out करनी है तो करते हैं तो देखिए यह हुआ आपके पास इस तरीके से होता है पूरा यह 0, यह x, यह y ठीक है इस तरीके सा आपको चारो यह बता देती हूँ यह minus y आता है इस तरफ और यह minus x आता है हमके इस धर बात करने वाले हैं तो देखो x की value आपने 0 put की x की value 0 put करने से y की value क्या आ रही है 0 आ रही है इसका मतलब आप यह जो point बनाने वाले हो यह यहाँ बनाओगे होगी आपका एक point तयार उसके बाद आप value put कीजे x की x बराबर 1 x बराबर 1 पर y की value 1 आनी है ठीक है आप यहाँ पी put कर देजिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 ठीक है x बराबर 1 पर y बराबर 1 आ गया अब आपको put करना है x बराबर 2 तो y की value कुतनी हैएगी y की value आईगी m into 2 square यही की value आपके आईगी 4m put कीजिए x बराबर 2 पर y की value आपके पास क्या 4 इस तरीके से अब आप पृट कीजिए x बराबर 3 x बराबर 3 पर y की value आपके पास आईगी 9m square हो रहा है 3 पर Y की वैल्यू 9 लगबग यहां कहीं आएगी ठीक है उसके बाद देखो इसे इस तरीके से मिला दो ठीक है यह इस तरीके का कर्विस का आएगा अब आपसे वो पूरा ही आपको जैसे पैराबोलिक जानना है यहां पर तो आप पुट कीजिए अब यहां पर X की वैल्यू माइनस वाली पुट कीजिए X परावर माइनस वन पुट करोगे तो वो स्क्वार होने पर इस तरीके से तो पर आपके पास वैल्यूफी खोर आएगी 3पर इस तरीके से तो इस कर उत लिए की पर तरो बना देना है अब यहां सीख रहें इसलिए तैंम लग रहा है एक बार हम सीख जाएंगी तो इतना टाइम भी नहीं लगेगा अपने ठीक है अब next curve बनाते हैं अपन किसका y बराबर m over x की power n का लाइक आपको graph बनाना है y over m y is equal to m over x का या y is equal to m over x square का यानिकि inverse वाले आपको बनाने हैं curve तो वो किस तरीके से बनाएंगे तो अपना y फंडा रखना है x की value put करते जाना है और y की value को निकालना है तो यहाँ पर example अपन यही ले लेते हैं y is equal to m over x के लिए x की value 0 put करोगे तो y की value कुछ infinite आईगे निकि यह कर infinite से शुरू होने वाला है क्या infinite का अपने curve बश्यों कर सकते हो नहीं कर सकते हैं देखे करेंगे अपन क्या कर सकते हैं दो y की value put 1 करोगे तो y की value आईगी m, x की value 2 put करोगे तो y की value आईगी m, y, 2 x की value 3 put करोगे तो y की value आईगी आपके पास m by 3 इसका मतलब उपर से नीचे आने पर value क्या हो रही है, y की decrease हो रही है ठीक है तो कर्व बनाते हैं अब इसके लिए अभी आपके लिए x यह y है यह 0.1234512345 अब यहां पर कहीं infinite से graph आपका आ रहा है आपको नहीं पता यह infinite जैसे आपके यहां पर है infinite आप शोर नहीं कर सकते infinite से आ रहा है लेकिन जैसे जैसे x की value बढ़ रही है वैसे वैसे y की value क्या हो रही है decrease हो रही है देखको इसका करवाएगा कुछ इस तरीके से आप यहां m की value put कर लेना तब भी आपके पास यह आ जाएका कर लेको x की value 1 पर आपके पास value है y की यह x की value 2 पर y की value कम हुई यहां पर आगी है वापके पास इसका मतलब y बराबर m over x का करवापका इस तरीके से बनेगा याद करना पड़ा है इसमें कुछ नहीं ना बस आपको x की value पुट करनी है y की value निकान ली है बस अभी तक ग्राफ में यही आ रहा है अब आपके पास वो किसी भी तरह का ग्रा आता है तो आप उसको टेम यहां दे सकते हो वाइद आपको एक्जाम में इतना भूलने की टेंशन होती नहीं कि एक्जाम में जो दिमाग काम करता है ना कुछ एक्स्टर लेवल का ही काम करता है तो आपके पास करवाता है y is equal to e की power mx या कर भी नहीं आते हैं तो अपने को दो एक्से apart की वारीव आपके पास क्या है गी कि पावर जीरो बन x की value 1 put की y की value आपके पास क्या आएगी e की power m into 1 is equals to e की power m x की value आपने 2 put की y की value आपके पास क्या आएगी e की power m into 2 e raise to the power 2m x की value 3 put की y की value आएगी आपके पास e 3m और m यहाँ पर क्या है positive है इसका मतलब जैसे जैसे आप x की वैल्यू बढ़ा रहे हो वैसे वैसे आपके पास y की वैल्यू क्या हो रही है increase हो रही है बढ़ाएं कर विसका यह x यह y 0 1 2 3 4 5 अब यह क्या है 2.71 की पावर m 2.71 की पावर 2m अब मैं आपको इस तरीके से क्यों लिख रही हूँ यह बताना चाहरी हूँ कि यह जो है ना वो line के जैसे नहीं है कि जितना x बढ़ रहा है उतना ही y बढ़ रहा है इस तरीके से कर लो, y बहुत जादा ही बढ़ रहा है उस x की value पर तो x की value 0 पर y की value आपके पास क्या है? 1 है ये पुट कर दिया आपने x की value 1 पर y की value e की power m है तो e की power m हमें क्या पता आप m यहाँ पर क्या है? m आपको दिया होता तब आप उस तरीके से करते पर इस तरीके तो यह करो आपके पास आएगा कुछ इस तरीके से ठीक है क्योंकि X की वैल्यू आप जैसे बढ़ा रहे हैं Y की वैल्यू कुछ जादा ही बढ़ रही है य य य वैल्यू की aitill एक से कुछ जादा है एकस की वैल्यू है पर वाई की वैल्यू फिर एकस की टू से जादा है डायक्ष रिलेशन तो नहीं है दोनों के बीच में कुछ पावर की फॉर्म में है यह और यह भी पॉजिटिव है तो आपके वैल्य क्या होगी यह बढ़ती हुई जाएगी आप को यदि यह नहीं आ रहा है तो पुट भी कर सकते हो लाइक आपने एक सब्सक्राइब क्यों जायेगा अगर आपके पास लोप कैसा है नेगितव स्लोप इसलोप है तो कैसा वाने वाला है एकिवली जिरो पुट कीजिए वाइकी वैल्य आपके पास आएगी एक की पावर जीरो इस इकुल्स डूवन चीक है एक्स की वैली वन पुट कीजे वाई की वैल्यू आपके पास आएगी एक्की पावर माइनस एम जिससे आप बोल सकते हैं वन ओवर एक्की पावर एम x की value 2 put कीजिए y की value ऐगी 1 की power minus 2m यहां से क्या शूरू हो रहा है कि x की value बढ़ने से y की value decrease हो रही है पर direct relation नहीं है उनके बीच में वो कुछ power में कम हो रहा है तो जादा ही कम होने वाला है जैसे अभी किया था पनने तो कर्व बनाएंगे इसका तो x बराबर 0 पर y की value 1 है इसको यदि मैं 1 मानती हूँ तो आपका यह कर्व कुछ कम होता हुआ जाएगा और आपका यह कर्व बनेगा इस तरीके से ठीक है यह हुआ किसका y is equal to e की power minus mx का कर्व अब हम बात करते हैं y is equal to e की power m by x की ठीक है यहाँ पर put कीजिए x की value 0 तो y की value आपके पास क्या आने वाली है y is equal to e m by 0 यह क्या होगा e m किसी m by 0 को बोलते हैं कि infinite नहीं कि infinite x की value 1 पुट कीजिए y की value आपके पास आएगी e की power m by 1 x की value 2 पुट कीजिए y की value आपके पास आएगी e की power m by 2 X की value 3 put कीजिए Y की value आपके पास आएगी E की power M by 3 इसका मतलब जैसे जैसे आपका X बढ़ रहा है Y की value decrease होती जा रही है और करव आपका कहां से शुरू होगा infinite से शुरू होगा तो इस करव को जब आप बनाओगे ये Y ये X infinite आप इस तरीके से और ये value क्या होती जाएगी कम होती जाएगी ये करव आपका इस तरीके से आएगा ये किसका करव हुआ Y is equal to E की power M by X का आपको initial point पता है और ये पता है कि X और Y की बीच में क्या relation है तो बिना उसके भी आप ये करव बना सकते ये 1, 2, 3, 4 अपन प्रॉट करते हैं तो आप देख लेना आपको इसी किस तरीके से पढ़ता है कि शुरुआत का point निकालो और ये देखो कि X और Y के बीच में क्या relationship है ठीक है उसके बाद हम देखते है Y is equal to E की power M by X का वही करना है अपने को तो X की value 0 put की Y की value minus M by 0 E की power minus infinite इसको किस तरीके से बोलेंगे 1 over E की power infinite ये क्या हुआ 1 over 0 sorry 1 over infinite उसको बोलेंगे क्या 0 ठीक है ये करब कहां से शुरू होने वाला है 0 से शुरू होने वाला है X की value 1 put करोगे Y की value आपके पास आएगी E की power minus M by 1 ये किसको बोलोगे E की power M X बाबर 2 put कीजे Y की value आपके पास आएगी minus M by 2 की E की power M by 2 ठीक है पहले आपने M से डिवाइड किया Y की power M याने की 1 over 2.71 की power M इस पर आपने डिवाइड किया Y 2.7 और जो power थी उसके भी हाव से इसका मतलए यहाँ पर क्या हो रहा है X की value बढ़ने से Y की value क्या हो रही है increase हो रही है ठीक है क्योंकि पहले आपके पास था ये 1 इस तरीके से आप ये मानो ये आपके पास था पहले 1 over 2 की power 2 था sorry 4 था तो ये क्या होता है 1 over 2 तू जा 4 2 to the 6 to the 2 to the 4 2 to the 8 2 to the 16 ये पहले 1 over 16 था अब आपके पास ये उसका just half इस तरीके से 1 by 4 इसमें से बड़ी क्यान से value है ये वाली है इसका मतलए X की value बढ़ने से Y की value क्या हो रही है आपके पास increase हो रही है तो आपका ये करवा है का कुछ इस तरीके से कुई बात है ये अब एक last जो basic करवा आपको सीखना है वो सीखना है आपको Y is equal to MX over X plus C का देखका अब यहाँ पर ये upon में है ठीक है denominator में है कैसे करना है equation तो पहले तो आप ये X और Y axis बना के रख दीजिए ये Y axis है ये X axis है ठीक है जिरो पॉइंट है इसमें दो cases चलते हैं पहला case होगा जब X very less than होगा C से यानि शुरुवात में आपके बास X की वैली काफी कम होती है तो इस equation का पुछ इस तरीके से लिखोगे ठीक है यहाँ पर Y जो है इसको इस तरीके से लिख सकते हो आप थोड़ा manipulate करके यह यह पूरा की पूरा क्या हुआ आपका slope हुआ यह करब तो हमने पढ़ा हुआ है X वराबर 0 पुट करेंगे तो Y की वैली जिरो आएगी X वराबर 1 पुट करेंगे तो Y की वैली भी 2 हो जाएगी इसका मतलब यहाँ Y directly proportional किसके हो गया X के जैसे जैसे X की वैली को बढ़ाएंगे Y की वैली क्या होगी X की वैली जिरो X की वैली 1 Y की वैली M dash X की वैली 2 Y की वैली 2 M dash तो जैसे जैसे X को बढ़ा रहे हैं उसी वे में y की value बढ़ रही है तो यहां तो आपका जो y proportional to x आने वाला है लेकिन दूसरा case जब x की value बहुत जादा हो जाएगी c से आगे बढ़ते जाएगी x की value काफी जादा बढ़ती जाएगी तो उस case में आपके पास यह equation हो जाएगी इस तरह किसे यहां से x से x cancel out y is equal to m यानि कि यह कैसा curve आगए constant curve आगए m की value आपको कुछ ना कुछ दी होगी यह किसी पर depend नहीं है तो यह constant आगए इसका मतलब आप x कितना भी बढ़ा हो कितना भी इसको increase करो y आपका क्या रहने वाला है constant रहने वाला है ठीक है तो शुरुआत में जैसे जैसे आप x को बढ़ा होगे जैसे जैसे आप x को बढ़ा होगे y की value भी increase हो रही उसी तेरे से x0 पर y0 x1 पर y1 x2 पर y2 x की value बढ़ती जा रही है जब x की value बहुत जादा हो जाएगी तो y की value बढ़ भी रही है तो आप उस तरीके से करके simple उसी way में x की value put करते जाना और y की value निकालते जाना ठीक है इसके बाद x की value बढ़ाने से आपकी y की value क्या आ रही है constant आ रही है तो इस यह किसी चीच का करव हो गया y बराबर mx over x over x plus c करवा काफी important है काफी questions में आपके काम आने वाला है यह हुआ अब हम देखते हैं कुछ examples ठीक है शुरुआत करते हैं अब देखिए आपको यह question में दिया हुआ है हमको graph curve करना है यह कुछ questions है और किसके लिए zero order reaction के लिए ठीक है तो सबसे पहला curve देखते हैं सबसे पहले आपको दिया हुआ है रेट वर्सेज कंसेंट्रेशन में जीरो order reaction के लिए रेट क्या थी आपके पास इस तरीके से थी यानि कि वह concentration पर डिपेंट कर ही नहीं रहा था आप concentration कितनी इंक्रीज करो रेट की वैल्यू क्या है constant है ठीक है तो यहां से आपके पास यह जो करव आएगा किस तरीके से आएगा यहां आप रिखना rate y-axis पर क्या दिया हुआ है date x-axis पर आपको concentration दी हुई है मैं concentration कितने भी बढ़ाऊं rate क्या आने वाली है constant आने वाली है ठीक है उसके बाद जो दूसरा करव आपको देखना है वह यह वाला देखिए पहले 6 नंबर का 6 पर आपको दिया हुआ है क्या कि constant है आपका प्रास और यह time के साथ बनाना है ठीक है अज़र time का और concentration का क्या relation होता है जैसे जैसे time increase होती है reactant की जो concentration है reactant की concentration होती जाती है और reactant की concentration आपके पास decrease होती जाएगी तो तब उसके पाद आपके क्या होती है रेट पर फरक पड़ने लगेगा ठीक है अब यहाँ देखिए यहाँ तो आपकी concentration का rate पर कोई फरक ही नहीं पड़ रहा था concentration आपके कम होती भी जाए तो रेट कैसी थी constant थी जब concentration का फरक नहीं पड़ रहा तो क्या time का फरक पड़ेगा नहीं पड़ेगा तो time का कर भी आपके पास किस तरीके से आना वाला है जिस तरीके से concentration का आया था और यहां आपके पास के है क्योंकि रेट क्या था आपके पास के के एकवल्स तो यह कर भी आपके पास इस तरीके से आएगा लिक है आपको बस equation पता होनी चाहिए कि आपको यह equation लगानी कौन सी है दूसरा example देखिए आपके पास next question दिया हुआ है okay पहाँ किमिंज सेकेंड नंबर्इपर रएट वर्सेस टैमप्रेचर या रेट कॉंस्टन वर्सफॉपरेचर टेक्त टैमप्रेचर से रिलेटेट्ट इतनी ही कव कर आपके पास onboard man या सैकिंड में आपको आरेनियस एक्विशन का यूज करना है और आरेनियस एक्विशन क्या कहती है हम आगे बढ़ेंगे यह मैं आपको सीधे फॉर्मला बता रही हूं यह इस तरीके से इसका मतलब यह क्या है यह किसका करव पंगया पहचानना आ रहा है एक की पावर मैंनस एम ओबर एक्स का करव नहीं हो गया पी क्या है यहां पर आपका एक्स है तो जैसे जैसे आप एक्स की वैल्यू को बढ़ा होगे वाई की वैली क्या होगी इंक्रीज होगी तो यहां जो आपके पास करवाने वाला है रेट का और टैंप्रेचर का क्या आने वाला है सबसे पहले आप पूइनिशल पूइंट आप बूल गए यहां इनिशल पॉइंट क्या होगा तो टैंप्रेचर की वेल्यू फुट कीजिए 0 तो के की वेल्यू आपके पास आएगी एक की पावर माइनस एम बाइज जीरो इस तरीके से आएगा इसको बोलोगे आप एवर एक की पावर एम इंफाइनाइट एवर इन्फाइनाइट जीरो आपका यह जो कर वाने वाला इस तरहीके से और आपको पत्ता भी टैंपरेचर बढ़ाने से रेट क्या होती जाती है बड़ती जाती क्योंकि नमब्र फोल्ईजन क्या होते हैं बढ़ते हैं और एक्टिविशन एनर्ज उनको मिल जाती है होती है temperature के लिए आपको क्या देखना है आर इस एक्वेशन आर इस एक्वेशन क्या है आपकी इस तरीके से है लॉग लेना है अपने को दोपर लॉग लीजे लॉग लेंगे पहले इखोट आने के लिए नैच्रल लॉग लेते हैं लॉग एंटो एक की पाउफ माइनस की ए ओवर और टी किया है आपके पास्फ यह देखेए akan बास लॉग एनटो लॉग बी इसको किस तरीके से लिखेंगे लॉग एंटो बी को लॉग ए प्लस लॉग भी करें उसी तरीके से इसको सौब करते हैं तो यहां से आएगा लॉग के इस इक्वल्स टू लॉग ऑफ ए प्लस लॉग ऑफ एक्सपोनिंशिल माइनस ई ओवर र्टी नैच्रल लॉग और एक्सपोनिंशिल एक दूसरे को कैंसल आउट करेंगे और यहां से आपके पास यह आएगा माइनस ई ओवर आर्टी पर आपको नैच्रल लॉग में कर पूछा है क्या नहीं सिंपल लॉग में पूचा है लॉग बेस टेंट पर तो इसे लॉग बेस टेंट में कंप्लीट कंवर्ट करोगे तो यह आपके पास आएगा इस तरीके से अब भी यहां आपको जितना टाइम लेना है ले लीजिए पर आपको चीजन सारी समझ में आनी चाहिए यहां से आप इसे कर लीजिए जिस तरीके साफ से क्यूशन पूछिए है लॉग ऑफ के इस इक्वल स्टू लॉग ऑफ ए माइनस ई ए ओवर 2.303 आर्टी हो गया आप आपको करो किसकी बीच में बनाना है लॉग औफ के यहां पर एट क्या है के बराबर है और वन आफ टी यह क्या है वन आवर टी है यहां पर आपके पस देघुट इसकेशन को फिर से एक बाँ सौल डंब से लिखते हैं फेक्रेशन आपके पस कुछ इस तरीके से आई है लो अब देखिए यह क्या है माइनस एम हो जाएगा इस तरीके से और यह क्या हो जाएगा इंटरसेप्ट हो जाएगा यह किस तरीके के क्यूशन है यह कर वह पढ़ चुके हैं कि नहीं पढ़ चुके आता है कर बनाना आपको बनाएए यह कर आपके पास कुछ इस तरीके से आए ठीक है यह आपके पास क्या होगया इंटरसेट अर्ट अपको कितना दिया हुआ इस कुशिंट में लॉग-xi दिया वा है आपको कितना हैं डूसरी आपको श्रोडने लगी स्लोड है ठीटा मारे डिटेशिव टीटा है और आपके पस इस अग दियो है वह कितनी पासफोर इतने सी उसके नेक्स कोर्शन तेखते हैं नेक्स कोउशन है आपके पस रेट वरसेस टाइम का देखो वहीं करो आगा जो भी हम पढ़ के आये थे लेक्षर वर्सेस्स टााइम का और तो कियो लिए तक सुपिर नहीं नहीं ज़्याने का नहीं तो आता है कि यहां पर आपके पास एंस तरीकृत से सीधी लैंने वाली है क्योंकि साथ्णक्रेशन कर र shoulders किने शिर्ण जूब से तब हम बोलते हैं कि रेट क्या हो रही है अपनी टाइम के साथ डिक्रीज हो रही है पर यहां पर तो ऐसा कुछ होई ही नहीं रहा है तो यहां सीधे आने वाला है आपके पास फिफ्ट और लास्ट कर जो हमें देखना है वह सी कि नौट माइनस सी वर्सेस टी ठीक है अब इंटीग्रेट रेट व्केशन क्या थी जिरो डर की के टी इस इकल टू एक्स इस एक्स को क्या मैं इस तरीके से बोल सकती हूं कि देखो आपके पास इक्वेशन ले लो यह शुरूआत में टी इकल टू जीरो पर इसके पूरी के कंसेंटरेशन मौजूद है इसका कुछ भी नहीं बना कीटाइम पर इसके एक स्मूर्ड कंजियों होते हैं जिसके एक्सिमॉल प्र Bot करव यहां कि एकक्स क्वा कर्व हुआ यहां से जो आपका करव आएगा वो किस तरीके से आएगा यह वह हमने शुड़ू के बेसिक करव पड़े आप से कर्व बनाना इजी हो रहा है बस आपको बेसिक्स याद रखने हैं बेसिक्स भी आप एक्जाम में भूल जाओ एक्स की वैल्यू पुट करते जाओ वहां से वाई की वैल्यू को निकालते जाओ और वह चीज़न जो आ रही है जो रिलेशन आ रहा है उसको आप करव में दि आप दे पाते हैं और हमारे दिमाग में चल रहा होता है नहीं को वही पढ़ते हैं अंडर लाइन करो आपको कैसी मिलेगी एक्स बीचर से या वन ओवर एक्स वर्सइस टेंपरेचर से या लोग x versus 1 over temperature से log x versus temperature से इसका मतलब generally आपको सबसे पहले relation देखनी है x और temperature के बीच में ठीक है तो देखते हैं आपन ये तो आपके पास ये equation होती है second order के लिए 1 minus x minus 1 over a is equals to kt इसको थोड़ा solve कीजिए ये इस तरीके दो ये यहाँ पर क्या हुआ है x है ये temperature है एक सो टेंपरेचर की बीच में आपके पास क्या गई है relationship आ गई है तो ये आपके पास y हो जाएगा ये आपके पास x हो जाएगा तो देखने इसका एक बार इसका कर्व बनाना ये कुछ इस तरीके से है ये M होगा और यहां का स्णोप होगा इसका कर गुछ इस तरीके से आता है आपका यह क्या है इस्ट्रेट लाइन है मुझे स्ट्रेट लैन ही तो चाहिए थी यह किस-किस के बीच में आ रही है है यहां से थोड़ा से करूं तो यह वन ओवर एक्स बोल सकती हूं तो इसका मतलब स्ट्रेट लाइन आपको किसे मिलने वाली है वन ओवर तो इस तरीके से आते हैं अब यहां से आपको ओडर भी पूछ सकता है क्योंकि जनरल एक्षमिन में आपको ओडर किस तरीके से बोले का आपको वहां नहीं देगा कि ओडर ओफ रियक्शन क्या है आपको बस कोई इस तरीके से एक्जाम में कोशन देदेगा कि इसका M इतना है एसी इतना है और आपको स्ट्रेट लाइन मिलती है किस तरीके की मिलती है वहां आपको खुदी वह कोशन सॉल्व करना है देखते हैं नेक्स एक्जांपल वही अपन देखते हैं कि ग्राफ से आपके लिए वह ओडर ओफ रियक्शन किस तरीके से पूछ सकता है कोशन के दब y-axis पर आपके पास क्या आने वाला है log of rate आने वाला है और x-axis पर आपके पास log of a आने वाला है और observe slope जो slope आपको दिया हुआ है m की value आपको दी हुई है 4.6 तो हमें order of reaction निकालना है तो rate में और concentration में किस तरीके का relationship होता है इस तरीके का क्योंकि यह order of reaction नहीं दी हुई करेंगे यहां लेते हैं दोनों तरफ लॉग क्योंकि यह लॉग लिया हुआ है एल एन के एक की पावर एं वही लॉग एंटू लॉग भी solve करते हैं से लॉग रेट इस इक्वल स्टूल एल एन के प्लस इस तरीके से ठीक है लॉग पावर को क्या करने का बाहर फैक एका तो नेच्रल लॉग यह नहीं है न लॉग बिस 10 पर है तो इसे लॉग बिस 10 में कंवर्ट करेंगे नेच्रल लॉग को लॉग बिस 10 वे करने के लिए 2.303 का मल्टिप्राइब करते हैं कर दिया मैंने लॉग ए ठीक है अब यहां देखो यह क्या है y-axis यह क्या है x-axis बचे की वैल्यू दी हुई है लोग की वैल्यू आपके पास कितनी दी हुई है 4.6 और इस एक्वेशन से स्लोप की वैल्यू क्या है 2.303 एं यहां से एंड की वैल्यू आप निकालो गए 4.6 इंटू 2.303 तो एंड की वैल्यू एप्रॉक्स कितनी आएगी 2 आएगी 2.something भी 2.option में given है क्या यह रहा देखो ठीक है तो यह कौनसे order की reaction हो जाएगी second order की reaction हो जाएगी तो आपसे वो anti-value order of reaction भी पूछ सकता है आपसे simple यह पूछ सकता है कि straight line curve है तो किस किस की बीच मैं बना हूं मैं यह आपसे पूछ सकता है कि initial concentration क्या है intercept या slope देकर कुछ भी आपसे पूछ सकता है तो graph काफी important हो जाते हैं आज हमने सारे graphs के बारे में जान लिया है कल जो हम topic पढ़ने वाले हैं उसमें order of reaction के बारे में ही कि और कौन-कौन से method हैं कि हम जिनसे order of reaction निकाल सकते हैं उनके बारे में जानेंगी जिनमें अपना want of है और उस बाल डालीशन method है half-life method method है graphical method जो हमने आज पढ़े लिया और integrated method जो हम last time पर पढ़ा था तो यह सभी method को हम एक ही साथ summarize करने वाले हैं तब तक आप इन सब चीज़ों को डंक से पढ़िए मिलते हैं next video में यदि आपको मेरा content अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरी video को जादा से जादा शेयर करें like करे और मेरे channel को subscribe करें thank you very much bye